आपने chat gpt का नाम तो सुन रखा होगा। chat gpt यूज़ करता है artificial intelligence का और देता है आपके प्रश्नों के जवाब। लेकिन इस दुनिया में बहुत सारे टूल्स हैं जो artificial intelligence पर बेस्ड हैं और जो न केवल आपकी लाइफ को आसान कर सकते हैं बल्कि आपके लिए पैसे कमाने के नए-नए रास्तों को भी खोल सकते हैं। तो इस सीरीज में जिसका नाम है crazy tools, मैं इस तरीके के कुछ बेहतरीन artificial intelligence पर बेस्ड टूल्स के बारे में एक एक करके डिस्कस करने वाला हूं। लेकिन आज मैं डिस्कस करने वाला हूं एक ऐसे टूल के बारे में जिसका यूज करके मैंने इन तीन और बेहतरीन शानदार इमेजेस को डिज़ाइन किया है।
Be a part of the Learning Curve family and hit the subscribe button now.
Crazy tools की इस सीरीज में आज मैं जिस टूल के बारे में बताने वाला हूं उसका नाम है Lexica. इसका डोमेन नेम है Lexica.art. आपको अपना वेब ब्राउज़र ओपन करना है। ओपन करने के बाद उसमें टाइप करना है Lexica.art और ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी से एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है जो कि फ्री होगा, मीन्स आपको उसके लिए कुछ भी पैसे पे नहीं करने हैं। लेकिन अगर आपको बिजनेस पर्पज़ के लिए यूज़ करना है तो उसके प्लान भी बहुत महंगे नहीं हैं, ठीक है, एट डॉलर पर मंथ या ट्वेंटी फोर डॉलर पर मंथ या फोर्टी एट डॉलर पर मंथ। चूँकि हमें इतना ज़्यादा इमेजेस को जनरेट नहीं करना तो यहाँ पर एक फ्री भी है। फ्री प्लान में क्या है, आप हंड्रेड इमेजेस हर महीने जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि हंड्रेड इमेजेस बहुत हैं तो फिर आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप फ्री में ही अकाउंट क्रिएट करके प्रैक्टिस यानी नई नई इमेजेस जनरेट करना स्टार्ट कर सकते हैं। फिर अगर आपको लगे कि ये इनमें से कोई आप प्लान आपके लिए बेहतर है तो आप परचेज भी कर सकते हैं, ओके। लेकिन यहाँ पर ये ध्यान देना है कि जैसे यहाँ पर क्या लिख रहा है, फास्ट जनरेशन, ये फास्ट जनरेशन इन प्लान्स में होगा क्या, जब भी आप इस टूल को बोलेंगे कि किस तरीके की इमेज जनरेट करो तो हो सकता है ये कई बार काफ़ी स्लो करे, ठीक है ना, कुछ मिनट ले जाए। लेकिन चूंकि अगर आपने परचेज किया होगा तो ये सारी चीज़ें काफ़ी फास्ट होगी। बट हमें अभी कुछ भी पे नहीं करना है, हम फ्री ऑफ कॉस्ट अपने लिए इमेजेस को जनरेट करेंगे। तो हमें करना क्या है, होम पेज में ही देखना है। यहाँ बहुत सारे, चाहे तो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। बहुत सारे सैंपल्स पड़े हैं, ठीक है ना। आप, आपको जो पसंद आता है, ठीक है, तो मैंने, मैं दो से तीन सैंपल्स को चूज करूँगा, ठीक है। जैसे ये, ठीक है ना, ये बाइक है। आपको करना क्या है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये लिख के आ रहा है poster vintage medium short nineteen twenty futuristic cyberpunk motorcycle made of leather fabric eight K resolution hyper realistic futuristic. ये है प्रॉम्प्ट। जब ये प्रॉम्प्ट दिया जाएगा इस टूल को तब ये जनरेट होगी, ऐसे या किसी और तरीके से। तो हमें करना क्या है, इसको क्या करना है, कॉपी कर लेना है, कॉपी प्रॉम्प्ट। यहाँ पर यह है मॉडल है, गाइडेंस स्केल है, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्री में यूज़ कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं कर पाएंगे, लेकिन बहुत कुछ फ्री में ही हमें मिलने वाला है। ओके, ना ही हम मॉडल चेंज कर पाएंगे, ये सा-, ये सारी चीज़ें हम चेंज नहीं कर पाएंगे। फिर भी हमने इस पूरे को हमने कॉपी कर लिया और मैं नोटपैड में इसको पेस्ट कर लेता हूँ और भी देख लेता हूँ जो हमें पसंद आती हैं, ठीक है ना। जैसे हम्म, ऊपर देखते हैं, ठीक है, हम्म, इसको जनरेट करते हैं, वीमेन ऑन फायर, नहीं सही नहीं है ये, अ, ये देखते हैं, ठीक है। इसको भी कॉपी कर लिया मैंने और यहाँ पर हम पेस्ट कर लेते हैं क्योंकि हमें बार-बार यहाँ पर ना आना पड़े, इस वजह से हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। और इसको कॉपी कर लिया एंड ये इनको बोलते हैं प्रॉम्प्ट, ठीक है। यानी इस टूल को ये कुछ बताना पड़ता है कि आपको किस तरीके से इमेजेस को जनरेट करना है। इनको रीड करके जो इस टूल के पास जो भी मॉडल्स होंगे, चूँकि हम फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो शायद एक ही मॉडल हम यूज़ कर पाएंगे, लेकिन जैसे ही आप पेड वर्जन यूज़ करेंगे बहुत सारे मॉडल होंगे तो बहुत सारी वेरिएशंस आ सकती हैं सिर्फ एक प्रॉम्प्ट के। ये जो आपको एक प्रॉम्प्ट नज़र आ रहा है इसके इसी का यूज़ करेंगे अलग-अलग मॉडल में तो अलग-अलग तरीके की इमेजेस जनरेट होंगी। ओके, लेकिन हम फ्री में ही यूज़ कर रहे हैं तो इसमें भी हमें बहुत कुछ मिलने वाला है। अब हमने ये तीन कॉपी कर लिए थे, इसके बाद हम क्लिक करेंगे जनरेट में। ओके, तो ये मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है। हम क्या करेंगे, एक एक करके यहाँ पेस्ट करेंगे और देखेंगे क्या आउटपुट आता है। कॉपी किया एंड यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया। ओके, यहाँ पर आपकी डायमेंशंस हैं वो आप सेट कर सकते हैं, इसको मैक्सिमम रखते हैं। इसके बाद यहाँ पर गाइडेंस स्केल है, इसको मिडिल में ही रहने दीजिए जब आप काम करेंगे। इसके बाद आप खूब प्रैक्टिस कीजिएगा इसमें। ओके, इसको मैं करता हूँ पेस्ट करने के बाद यहाँ पर जनरेट में क्लिक करेंगे। इसके बाद ये जनरेट करेगा, टाइम ले सकता है, कभी जल्दी करेगा कभी टाइम ले लेगा, ठीक है। देखते हैं क्या आउटपुट आता है। गुड, देखो बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पर जो बाइक थी वो कैसी थी, कैसी थी, क्योंकि वो दूसरे मॉडल का यूज करके बनी थी, ठीक है ना, ये ओके। लेकिन जो फ्री में मॉडल मिला है उसका नाम है स्टेबल फ्यूजन, उसका यूज करके सेम प्रॉम्प्ट का यहाँ पर देखो अलग-अलग तरीके से यहाँ पर इमेजेस जनरेट हुई। क्या ये इमेजेस खराब हैं? एट के इमेजेस हैं, ठीक है। आप इनमें किसी को डाउनलोड कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, कोई कॉपीराइट का इशू नहीं है। चाहे तो आप इनको कॉमर्शली यूज करें, चाहे तो आप इनको बेच सकते हैं, जैसे भी आप इनका यूज करना चाहें। ये इमेजेस अब आपकी हो गई। ओके, तो ये है काफ़ी शानदार इमेजेस। और देखते हैं, ठीक है, जैसे मैंने इसको कॉपी किया, ट्री हाउस था, ठीक है, अ, इसको भी पेस्ट करते हैं, जनरेट।
यहाँ भी थोड़ा टाइम लेगा। यही जो टाइम ले रहा है ये काफ़ी फास्ट होगा अगर आप पेड वर्जन यूज़ करेंगे तो। ओके, लेकिन कोई बात नहीं, हम थोड़ा वेट कर लेते हैं जब तक हम इस टूल के बारे में सीख रहे हैं। वाओ, थोड़ा स्लो चल रहा है। कितना शानदार है ये घर, देखो कितना प्यारा है, काश रहने के लिए मिल जाए। वाओ, है ना, कितनी शानदार इमेजेस। और हाँ, ये इमेजेस आपकी हैं, आप इनका यूज कर सकते हैं, आप इनका कॉमर्शली यूज कर सकते हैं, है ना, खास इमेजेस। वाओ। अब मैं तीसरे प्रॉम्प्ट का यूज करता हूँ। ये क्या है prompt? New year greetings card for the new year 2013, a Christmas tree decorated with shiny Christmas toys and garlands, gives a religious smooth. देखते हैं क्या जनरेट करता है इस इतने बड़े प्रॉम्प्ट से। इसको मैंने पेस्ट कर देंगे यहाँ पर एंड दिस वन जनरेट। थोड़ा टाइम ले रहा है बट कोई ना। उफ, ये देखो अलग अलग पूरा यहाँ पर क्रिसमस ट्री डेवलप किया, यहाँ पर चीज़ें चेंज कर दी, ठीक है। तो ये है हमारे प्रॉम्प्ट। यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट में ही करना है जो भी करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको वैल्यू चेंज करनी होगी, क्योंकि अभी हमें समझ में चीज़ें कम आने वाली हैं, तो आपको करना क्या है, इन्हीं प्रॉम्प्ट्स को कॉपी करना है, इसके बाद उसको यहाँ पर रीजनरेट करना है और यहाँ पर आपको डेफिनेटली जो इमेजेस हैं वो चेंज नज़र आएंगी, आप उनको यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको जो, आपने जो थंबनेल में जो इमेजेस देखी वो भी मैंने यहीं पर डिज़ाइन की थी, ओके। तो है ना खास, ऐसी इमेजेस आप तो डिज़ाइन कर नहीं सकते हैं, लेकिन इस टूल का यूज़ करके आप ऐसा कर सकते हैं। चूँकि ये फ्री वर्जन है तो यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस नहीं आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप पेड वर्जन यूज़ करेंगे यहाँ पर ऑप्शंस की भरमार होगी, ठीक है। तो आप, अगर आपका ऐसा टारगेट है कि महीने में सिर्फ हंड्रेड इमेजेस जनरेट करनी है, सॉरी जनरेट करनी है, तब आपके लिए ये सफिशियंट है, लेकिन है ना काफ़ी बेहतरीन। बाकी अगर आप चाहें तो आगे ये प्लान्स को परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में था इतना ही, थैंक यू.